तो solution के बारे में जानेंगे कि what is a solution? क्या है solution? तो solution is a homogeneous mixture of two or more substances. कि दो या दो से ज़्यादा substances का एक homogeneous mixture को solution कहेंगे. Substance क्या थी? जो हमने अभी पीछे पड़ा, कि जिसको और ज़्यादा physical filtration से हम अलग ना कर सकें, जिसके सारे constituent particles सेम हो, एक तरह के हो, जैसे नमक, चीनी, ये substance हैं. और पानी जैसे एक substance है, चीनी एक substance है, तो इस तरीके से इनका homogeneous mixture, homogeneous मतलब जिसके अलग-अलग parts के अंदर बराबर मिल रखा हो. नमक में पानी हम मिला देते हैं, तो वो बराबर मिलता है हर दिशा के अंदर, उसको मिलाने के बाद, तो वो homogeneous mixture. इस तरीके के homogeneous mixture, जिसमें दो या दो से ज़्यादा substance मिले हो, उसको हम solution कहते हैं. हम चारों तरफ भी हमारे जो रोज मरला जिंदगी के अंदर, हम इस तरह के solutions देखते हैं, जैसे soda water है, उसमें soda और carbon dioxide मिले होती है, निम्बू पानी में निम्बू पानी मिला होता है, तो यह solutions हमें रोज देखते हैं. तो जाए तर हम सोचते हैं कि liquid में या तो को solid मिला रखा हो, या gas मिला रखे हो, तो उसको solution हम कहें, लेकिन असल के अंदर हमारे पास solid solutions भी होते हैं, जिनको हम alloys भी कहते हैं, या फिर gaseous solutions भी हो सकते हैं, जैसे जो हमारी हवा है, वो भी एक तरह का solution है, क्योंकि उसमें सारे अलग-अलग substance homogenously मिले हुए हैं, उसमें oxygen, carbon dioxide, nitrogen, यह सब gases जो हम सांस लेते हैं इस air में homogenously मिले हुए हैं, तो यह भी एक perfect एक तरीकी का अच्छा solution का example है, तो एक solution में homogeneity, particle level के उपर हमें मिलती है, तो जैसे निम्बू पानी उपर से नीचे तक उसका taste आपको बराबर आएगा, जातरा, अगर अच्छी तरह मिला रखाओ, तो वो एक solution का example है, इसमें sugar, salt, सब अच्छी तरह मिला हुए है, तो alloys हमने जो उपर वर्ड किया, तो alloys जो हैं, वो homogeneous mixtures हैं, metals के, दो या दो से ज्यादा metals को बराबर तरिके से मिलाए जाए, ताकि उसकी जो composition है, हर जगाँ, जो particles की same रहे, दोनों metals की, तो जो नई चीज बनती है, उसको alloys कहेंगे, तो यह इस तरह का alloys बन गया, तो हम किसी physical method से उसको अलग-अलग metals, जिनसे वो alloys बनाया, उसको नहीं कर सकते, तो alloys को हम mixture मानते हैं, क्योंकि वो properties, जिन constituent particles ने वो alloys बनाया, उन दुनों की properties उस alloys के अंदर होगी, और इसमें हम composition कितनी percent कौन सा metal हमने मिलाया, वो हम अलग-अलग vary भी कर सकते हैं, जैसे कि brass जो है, वो एक alloys का example है, इसमें करीबन 30% हम zinc मिलाते हैं, और 70% copper मिलाते हैं, तो brass जो एक example हो गया, alloys का, जिसमें 70% copper है, 30% zinc है, तो एक जो solution में, एक तो solvent होगा, और एक solute होगा, तो दो चीज़ें एक solution में होते हैं, एक solvent और एक solute, तो जिस चीज़ के अंदर जो जादा चीज़ है, जैसे पानी के अंदर हमने नमक मिलाया, तो जो ज़्यादा चीज है जिसके अंदर चीज मिलाई जा रही है उसको हम कहते हैं solvent और जो चीज मिलाई जा रही है जिसकी quantity कम है उसको हम solute कहेंगे तो ज्यादा पानी में थोड़ा सा नमक मिलाया तो जो पानी है वो solvent हो गया और जो नमक है वो solute हो गया तो इस नमक पानी के mixture में तो इसकी examples हैं यह जैसे चीनी के अंदर हमने चीनी पानी का solution मनाया लिक्विड solution है वो तो उसमें चीनी solute होगी और क्योंकि पानी ज्यादा था तो वो solvent हो गया ऐसे ही iodine जो है वो alcohol के अंदर जो इसको tincture of iodine कहते हैं तो iodine solid जो है वो कम मात्रा में मिलाई तो वो solute हो गया alcohol जो लिक्विड है वो ज्यादा quantity में था तो वो solvent कहलाएगा इसको tincture of iodine कहते हैं solution of iodine and alcohol ऐसे aerated drinks जो soda water carbonated drinks भी कहते हैं जिसमें तो उसके अंदर carbon dioxide जो gas है वो solute होगी और जो पानी है वो solvent हो गया air जो mixture है gas की homogeneous mixture है कई तरह की gases का तो उसके main constituent जो 20% ध्यान देने वाली बात है जो हमारी हवा उसमें 21% oxygen होती है और 78% nitrogen होती है तो बाक्की जो gases है वो बहुत कम quantity के अंदर available होती है जो air के अंदर तो solution की properties क्या क्या होंगी एक तो solution number one homogeneous mixture होता है तो number two जो है जो solution के जो particles है उनकी जो diameter है वो one nanometer एक nanometer होता है 10 raise to power minus nine meter मतलब एक meter को आप divide by one के आगे nine zeros करेंगे तो वो nine one nanometer बनता है तो इससे इतने छोटे particles होता है कि आखों से नहीं हम इनको देख सकते क्योंकि इनका छोटा size होता है तो वो जो beam की जो हम ऐसे light beam मारते है solution के उपर उसको वो scatter नहीं करती तो तो जो light का जो path है solution में वो आपको दिखेगा नहीं जैसे निम्बू नमक और पानी का आप solution करेंगे उसमें से light path कोशिश करेंगे तो आपको light का जो path नहीं दिखेगा उसमें तो जो solute particles हैं जो हमने solvent में मिलाए थे तो उनको किसी भी filtration की process से हम mixture से अलग नहीं कर सकते और ना ही जो solute के particles हैं वो रख देने के उपर उसको कुछ time तक पढ़े रहने दो तो solution के अंदर नीचे जमते भी नहीं जैसे चाक और पानी के mixture में तो चाक जम गया था तो वो solution नहीं कहलाएगा लेकिन नमक और पानी को मिला दो तो नमक नीचे नहीं जमेगा कितनी देर भी आप उसको रख लो तो यह इस तरह के solution को हम कहेंगे stable solution तो यह properties solution की हमने इसमें जाने हैं